Hello everyone, Drishti teaching exam YouTube channel पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज हम लोग 7 जुलाई को जो सीटेट का पेपर हुआ था उसमें EVS के कुछ प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करेंगे और साथ ही ये भी बात करेंगे कि आखिर थोड़े बहुत क्वेश्चंस इस बार आपके कंटेंट वाले पोर्शन से कुछ अलग पूछे गए थे। मैं ये नहीं कहती कि पूरे हंड्रेड परसेंट अलग पूछे गए हैं, क्योंकि कुछ प्रश्न आपके कहीं ना कहीं प्रीवियस जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उन्हीं से घुमा फिरा के पूछे गए, लेकिन एक दो सवाल ऐसे थे जो कि थोड़े से अलग थे, थोड़े से परेशान कर देने वाले थे, या फिर जिस बच्चे ने ढंग से यूपी टेट की तैयारी करी है या एस्टेट की तैयारी करी है उत्तर प्रदेश एग्जाम के लिए, बीपीएससी की तैयारी ठीक ठाक से की है, तो वो सीटेट में उनको बहुत ही फायदा मिला होगा। तो चलिए अब हम लोग थोड़ा सा प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। 7 जुलाई 2024 को आयोजित सीटेट परीक्षा में पूछे गए प्रश्न, वो भी किससे, तो आपके EVS एंड Pedagogy से संबंधित प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है, अब जिसमें से आपका पहला क्वेश्चन, थोड़ा सा ट्रेंड बदला है, क्वेश्चंस वही है, थोड़ा पूछने का तरीका बदल गया है, लेकिन प्रश्न वही है। अब जैसे पहले मिलान करने के लिए आ जाता था क्वेश्चन को, या सीधे सीधे वन लाइनर पूछ लिया जाता था, लेकिन इस बार कथन से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया गया। अगली बार कुछ और बदलाव होंगे, हो सकता है कि पैटर्न में बदलाव ना होकर के प्रश्न पूछने की प्रकृति में कुछ बदलाव, लेकिन अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो चाहे जितना भी एग्जामिनर प्रश्नों की प्रकृति में बदलाव करे, आप पर कोई भी असर नहीं पड़ने वाला। ठीक है, तो ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। कथन पहला ये कहता है कि कौवा पेड़ की बहुत नीची डाल पर घोंसला बनाता है। तो मैंने कुछ चिड़ियाओं को के नाम भी बताए थे, जैसे कि कलचिड़ी, जो कलचिड़ी है, है ना, कलचिड़ी है ये, इसे हम इंडियन रॉबिन के नाम से भी जानते हैं। ये सड़क के किनारे, सड़क के किनारे पत्थरों के बीच, पत्थरों के बीच ये घोंसला बनाती थी। ठीक है, अब वो भी एकदम एकदम मुलायम घोंसला, रुई से, धागे से, कोमल टहनियों से ये क्या करती थी, तो ये घोंसला बनाती थी। लेकिन यही एनसीईआरटी में यहीं पर एक कंपेयर किया है कौवे का, कि जो कौवा है ये क्या करता है, ये मुलायम घोंसला नहीं बनाता, ये तार का, तार का, तार, तार का प्रयोग करता है, तारों का प्रयोग करता है घोंसला बनाने में, यानी कुल मिला के इसका घोंसला थोड़ा सख्त होगा।
इसी के घोंसले में कोयल जाके अंडा देती है और ये ऊंची टहनियों पर, ऊंची टहनी पर, टहनी पर यह घोंसला बनाता है ना, घोंसला बनाता था। कौन? कौवा। तो सीधे सीधे ये तो नीची डाल पे कहा है, ये कथन गलत है। वीवर पक्षी दो पत्तों को सिलकर, मैंने आपको एक तरीका बताया था, सिलाई कौन करता है? दर्जी सिलाई करता है। तो भाई दर्जिन चिड़िया, दर्जिन चिड़िया क्या करती है? पत्ते को सिल करके घोंसला बनाती है। और वीवर पक्षी के बारे में क्या है? तो वीवर पक्षी में जो नर पक्षी है वो क्या करता है? ये घोंसला बनाता है। इसमें जो घोंसला बनाने का काम नर पक्षी करता है। और इसकी जो मादा होती है सबसे सुंदर घोंसले में ही जाके अंडा देती है। ठीक है, तो ये दोनों ही आपका ऑप्शन गलत है। तो आप सीधे कहोगे कि भाई ए और बी ये दोनों ही गलत है, तो यानी सही जवाब ये। अगला देखिए, प्राथमिक स्तर पे EVS को एक एकीकृत दृष्टिकोण में संचालित करने की सिफारिश की जाती है, सबसे उपयुक्त कारक क्या है? अब एकीकृत क्यों का किया गया था, याद करिए। एकीकृत सबसे पहले सुझाव यानी EVS सब्जेक्ट एकीकृत करने के लिए एनसीएफ 2000 के थ्रू क्या किया गया था? अनुशंसा की गई थी। क्या की गई थी? अनुशंसा की गई थी। लेकिन आगे चल करके एनसीएफ 2005 में इसे क्या कर दिया गया था? एकीकृत कर दिया गया था। एकीकृत क्यों किया गया था? मैंने आपसे कहा था एकीकृत इसलिए किया गया था कि विषयों को तोड़ तोड़ के पढ़ने के बजाय समग्र रूप से हम एक समझ को विकसित करें, और बच्चों के लिए ये सही भी था। ठीक, और एनसीएफ 2005 कहता है कि भाई शिक्षा हमें बाल केंद्रित चाहिए। अगर किसी शिक्षक को आसानी होती है पढ़ाने में या किसी शिक्षक को सुविधा होती है पढ़ाने में, तो हमें ऐसी शिक्षा नहीं चाहिए। हमें तो ऐसी शिक्षा चाहिए जिसमें बालकों को सुविधा हो, बालकों को आसान रहे। ठीक है, इसीलिए एनसीएफ 2005 बाल केंद्रित शिक्षा की बात करता है। यानी शिक्षा कैसी होनी चाहिए? बाल केंद्रित होनी चाहिए। तो अब पढ़िए ऑप्शन को। EVS विषयों से मुद्दे को आकर्षित करता है। तो एकीकृत का मतलब ही है, एकीकृत का मतलब भी है कि इसमें तीन विषय को जोड़ना, यानी विज्ञान को जोड़ दीजिए जो जो कि पहले अलग-अलग पढ़ते थे, सामाजिक विज्ञान को जोड़ लीजिए और पर्यावरण को जोड़ लीजिए।
इन तीनों को जोड़ करके हम एकीकृत विषय के रूप में अपना दृष्टिकोण यानी कि समझ विकसित कराते हैं बच्चों को, तो ये तो सही है। यह समग्र समझ विकसित करने में मदद करता है, सही बात है। मैंने अभी कहा कि अलग-अलग पढ़ाने से के बजाय एक साथ पढ़ाएंगे तो बच्चों को समग्र रूप से, क्योंकि बच्चा हर चीज को समग्र रूप से देखता है, यानी उसे ये फर्क नहीं पड़ता कि कौन विज्ञान है कौन सामाजिक विज्ञान है। अगर बच्चा किसी नदी को देख रहा है तो उसे क्या पता कि इसे हमें ज्योग्राफी में पढ़ना है या इसे हमें विज्ञान में पढ़ना है। उसके लिए तो नदी नदी है, एक जल है, ठीक है, तो ये सही है। विद्यार्थियों और शिक्षकों के बोझ को कम करना। देखो, प्रोफेसर यशपाल ने एक, एक रिपोर्ट तैयार की थी, क्या, लर्निंग विदाउट बर्डन, और ये बोझ शिक्षकों के लिए नहीं था, ये बच्चों के लिए था। यानी जो बच्चा इतनी किताबें लेकर के जा रहा है तो उसके बोझ को कम करना, तो ये तो यहाँ शिक्षकों के बोझ, ये तो गलत है। एकीकृत EVS पढ़ाना सुविधाजनक है, तो पढ़ाना यहाँ पर तो ये शिक्षक के लिए बात कर रहा है, और हमें तो, हमें तो किसके लिए बात करना है, तो हमें तो बाल केंद्रित पर बात करना है, तो ये गलत है। तो पहला और दूसरा यहाँ पर सही जवाब होगा, ठीक है। आगे देखिए, हाथियों के विषय में वह कथन चुनिए जो सही नहीं है। और अक्सर बच्चे यहाँ पर, आप लोगों में से कई बच्चे, और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि किसने ये गलती की कि नहीं नहीं पढ़ा। कभी-कभी हम लोग ऐसे पढ़ते हैं, साथियों के विषय में वह कथन चुनिए जो सही है, क्योंकि मोस्टली हमें सही ही दिखाई देता है और जो पहला दिखाई देता है हम उस पर टिक मार देते हैं। तो इस तरह की गलतियां अक्सर करके सीटेट की परीक्षा में होती ही है, ठीक। तो देखिए, पहला ऑप्शन है पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के साथी झुंड छोड़ देते हैं और अकेले ही रहते हैं, सही बात है। यानी कि जब नर हाथी, याद करो ये किस चैप्टर का है, तो ये नंदू हाथी की बात कर रहा है। तो जब नर हाथी पंद्रह साल का है ना, चौदह पंद्रह साल का हो जाता है तो वो झुंड से अलग हो जाता है। और झुंड में क्या होता है, तो झुंड हाथियों का एक झुंड होता है जिसमें दस से बारह क्या होती हैं, तो दस से बारह हथनियां होती हैं, और हथनियों के साथ साथ उसके बच्चे होते हैं, बच्चे होते हैं। इसमें नर हाथी नहीं होता है, ठीक है। और जो सबसे बुजुर्ग, जो सबसे बुजुर्ग हथनी होती है वही झुंड का संचालन करती है, नेतृत्व करती है।
तो हथनियां झुंडों में रहती हैं, सही बात है। यानी अब जब भी हाथियों का झुंड देखोगे तो आप समझ जाना कि उस झुंड में हथनियां होंगी और उनके बच्चे होंगे। एक झुंड में 20 से 25 हथनियां और उनके बच्चे होते हैं, गलत। कितने होते हैं? 10 से 12। आप कहोगे कि मैम ऐसा तो नहीं है, 20 से 25 भी झुंड हो सकते हैं। तो भाई झुंड कुछ भी हो सकते हैं, हमें इससे लेना देना नहीं है। एनसीईआरटी में अगर 10 से 12 फैक्ट दिया है तो हमें सिर्फ उससे लेना देना है, क्योंकि CBSE उसी को सही मानेगी। ठीक, तो आप सीधे सीधे इसका सही जवाब होगा सारा का सारा सही है, ठीक है, लेकिन ये गलत है। और हमेशा ध्यान रखना, इसमें निगेटिव पूछा है, निगेटिव पूछा है तो इसमें निगेटिव आंसर कौन सा है? तो निगेटिव सी है, सी है, यानी कि इसका जो सही जवाब है वो सी है, सी, क्योंकि इसमें 10 से 12 ही हाथी झुंड में रहते हैं। याद करिए ये क्वेश्चंस मैंने आपको कराया भी था। जब से ऑफलाइन पेपर हुआ है, यानी अगस्त में पिछली साल और इस बार जो है जनवरी में, तब से ये प्रश्न नहीं पूछा जा रहा था। ये प्रश्न कब पूछा जा रहा था? तो आपके जब बहुत पहले 2019 में ऑफलाइन पेपर होता था तब ये प्रश्न पूछे जाते थे, और ऑनलाइन पेपर में खूब भर भर के हर शिफ्ट में ये प्रश्न पूछा जाता था। लेकिन इस बार बदलाव किया गया और इसे क्या कर दिया गया, पूछ लिया गया। अब देखो इसमें क्वेश्चन में क्या कहता है, यदि आपका घर एक्स पे है, यानी आपका घर कहाँ है, एक्स पे, और आपका विद्यालय, विद्यालय कहाँ है, वाई पर। आपके घर से विद्यालय तक के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, अतः आप पहले ए पर जाते हैं जो एक्स के ठीक उत्तर में 125 मीटर की दूरी पे, यानी 125 मीटर की दूरी पर क्या है, ए है, क्या है, ए। फिर आप बी पर जाते हैं जो ए के ठीक पश्चिम में 75 मीटर पे, 75 है यानी थोड़ा सा रहे, और ये क्या है, पश्चिम में है, यानी ये उत्तर में गया, ये पश्चिम में गया, ध्यान दीजिएगा। फिर आप सी पर जाते हैं जो बी के ठीक उत्तर में 150, एक सेकंड बच्चों, यहाँ ना थोड़ा जगह कम पड़ गया, जगह कम पड़ गया, रुक जाइए। यहाँ पर मैं क्या लिख दूं, एक्स लिख दूं, और एक्स से ठीक लंबाई कितनी रहेगी, तो 125 मीटर रहेगी ए की। फिर पश्चिम में 75 मीटर लंबाई रहेगी बी की। फिर बी से सी जाने के लिए हमें 150 मीटर, यानी इससे थोड़ा लंबा, यानी हमें यहाँ सी पर जाना है जो कि 150 मीटर रहेगी। अब देखो की दूरी अंततः आप वाई पर अपने विद्यालय पहुंचते हैं जो सी के ठीक पूर्व में 75 मीटर पे है, यानी यहीं पर जस्ट यहाँ पर 75 मीटर पे ये आपका क्या है, विद्यालय, ठीक, 75 मीटर, 75 ये भी है, 75 ये भी है। वाई पर आपका विद्यालय के सापेक्ष एक्स पर आपके घर की सही दिशा बताइए। तो भाई घर की जो सही दिशा है वाई के सापेक्ष, ये आपका विद्यालय है, विद्यालय है और यहाँ पे है, ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर ये 75 वापस से आ जाता है, तो घर किधर है, दक्षिण में। तो विद्यालय के सापेक्ष ध्यान रखना, y पर आपके विद्यालय के सापेक्ष x पर आपके घर की सही दिशा ठीक किधर है, दक्षिण में, ठीक दक्षिण में। आप देख सकते हो ये विद्यालय है, विद्यालय के ठीक कहाँ पे है, दक्षिण में। चलिए आगे आइए। पौधे की एक प्रजाति, ये पेपर प्रीवियस PYQ का ये क्वेश्चन है और ये कब पूछा गया था, जब ऑनलाइन पेपर होता था तब स्थानिक से प्रश्न पूछे जाते थे। और याद करिए क्लास में भी मैंने आपको ये कराया भी था क्वेश्चन। स्थानिक क्या होता है, स्थानिक प्रजाति क्या होती है, पहले तो ये देखो स्थानिक, स्थानिक प्रजाति क्या हो, सीधे सीधे किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र में, भौगोलिक क्षेत्र में यदि कोई, कोई प्रजाति पाई जाती है तो पाई जाती है तो वो स्थानिक होती है। क्या होती है, स्थानिक होती है। जैसे कि मैं अगर अपने भारत की बात करूं तो भारत में एक क्या है, तो एक आपका बायोस्फीयर रिजर्व है जिसका नाम है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व। वहां पर विशाल गिलहरी का प्राकृतिक निवास है जो कि और कहीं नहीं है। विशाल गिलहरी कहाँ पाई जाती है, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में। भारत में शेर के पूंछ वाला बंदर पाया जाता है जिसे मेकॉक कहा जाता है, वो कहीं नहीं पाया जाता है, वो भारत में पाया जाता है। तो वो भारत का क्या है, स्थानिक प्रजाति है जो कि कहीं नहीं पाया जाएगा। उसका जो भौगोलिक, मतलब कि हमारे भारत के ही भौगोलिक क्षेत्र में वो आपका शेर के पूंछ वाला बंदर पाया जाता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, वो स्थानिक प्रजाति होती है। अब प्रश्न देखो, पौधा, यदि कोई पौधे की एक प्रजाति है, ठीक है, जो कि एक्स है, उस प्रजाति का नाम हमें नहीं मालूम है, सीधे कह दिया है एक्स, वह जो कि बहुत अधिक संख्या में पैदा होती है, लेकिन ये पूरे विश्व में सिर्फ और सिर्फ भारत में ही पाई जाती है, तो भाई ये किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र में है।
विशेष भौगोलिक क्षेत्र में, जो कि सिर्फ और सिर्फ कहाँ पाई जा रही है, भारत में पाई जा रही है। तो इस तरह की प्रजातियां जो किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र में पाई जाती हैं वो स्थानिक कहलाती है। जैसे कि कंगारू कहीं नहीं पाया जाता, कंगारू सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ठीक है। तो ये आपका एक क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, निम्न में से उस समूह के को चुनिए जो मिश्र धातु है, यानी कि जो कुछ धातुओं से मिल करके बनाई जाती है। जैसे कि इसमें स्टील हो गया, बिल्कुल ये भी एक मिश्र धातु है। ब्रास का मतलब होता है पीतल, और पीतल ध्यान रखना ये भी सीटेट में जब ऑनलाइन पेपर होता था तो ब्रास से पूछा गया। और ब्रॉन्ज भी आप जानते हो, ब्रॉन्ज को हम क्या कहते हैं, कांसा कहा जाता है, है ना, कांसा कहा जाता है। तो ये ब्रॉन्ज और ब्रास और स्टील, जो कि ब्रॉन्ज आप जानते ही हो, टीन और है ना कॉपर, इससे मिला के बनाया जाता है। तो आप कहोगे कि ब्रॉन्ज, ब्रॉस और स्टील, है ना, ये तीनों ही आपके मिश्र धातु है। ठीक, आगे देखिए, सही है ना। हाँ, एक EVS की शिक्षा अपने विद्यार्थियों से कल्पना करने और उत्तर देने के लिए कहती है, क्या होता है अगर पृथ्वी से सभी पक्षियों को एक साथ मार दिया जाए। तो देखो, एक बार इसी से संबंधित प्रीवियस ईयर जब क्वेश्चन लगाओगे तो एक प्रश्न पूछा गया था कि एक EVS की शिक्षिका बच्चों से ये पूछती है कि क्या होगा यदि पृथ्वी से सारा पेट्रोल और डीजल खत्म हो जाए। तो हमें तो ये देखना है इसका उत्तर क्या होगा, हमें इससे लेना देना नहीं है, हमें ये देखना होगा कि ये प्रश्न कैसा है। तो मैंने भी आपको प्रश्न बताया था कि एक अपसारी प्रश्न है। अपसारी प्रश्न कैसा होता है, मुक्त अंत के प्रश्न, मुक्त अंत के प्रश्न होते हैं इसमें, यानी कि open ended, open ended questions होता है जिसके कई जवाब हो सकते हैं। यानी इसमें बच्चा क्या करता है, कई जवाब देता है, यानी सबके अलग-अलग तर्क होते हैं। लेकिन अभिसारी प्रश्नों में बंद अंत के प्रश्न होते हैं, क्लोज एंडेड होता है, जिसके एमसीक्यू फॉर्म में जवाब दिया जाता है। यानी अगर मैंने कहा कि पौधे का रंग हरा क्यों होता है तो आप कहोगे क्लोरोफिल के कारण, सीधे सीधे जवाब मिल गया। लेकिन जब ऐसे प्रश्न जिसपे बहुत ज्यादा सोचना पड़ता है, तो वो आपका, और सोच कर कई जवाब निकलते हैं, तो वो अपसारी प्रश्न होता है, तो अपसारी प्रश्न, ठीक है। लेकिन कुछ दार्शनिक तो हो नहीं सकते, लेकिन अभी आंसर की आई नहीं है CBSE की, जब आंसर की आ जाएगी तो हो सकता है कि इस पर चीजें हो, काल्पनिक प्रश्न पर आपके CBSE वाले आंसर की में दे दे, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। लेकिन अब देखते हैं आंसर की में क्या आता है, ठीक है। आगे देखिए, भारत में साढ़े सात पीएम, ये थोड़ा नया क्वेश्चन था, ये थोड़ा नया क्वेश्चन था। अगर भारत में साढ़े सात पीएम है, उसी दिन दो पीएम होगा। मेरे प्यारे बच्चों ध्यान रखना, जो जीएमटी लाइन होती है वो जीरो डिग्री देशांतर रेखा को कहते हैं। जीरो डिग्री देशांतर रेखा लंदन के ग्रीनविच शहर, लंदन के ग्रीनविच शहर से होकर गुजरती है, ठीक है, लंदन से, यानी जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहाँ से गुजरती है? लंदन। और भारत का क्या है? साढ़े बयासी, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर भारत का मानक समय। तो भारत कितना आगे है लंदन से? साढ़े पांच घंटा आगे, साढ़े पांच घंटा आगे। तो जाहिर सी बात है कि भारत में अगर साढ़े सात यानी रात के रात के साढ़े सात बज रहे हैं, तो उसी दिन लंदन में साढ़े पांच घंटा पीछे क्या बजेगा? तो आपका ये दो बजेगा, यानी लंदन, लंदन, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के लिए हमें लगता है कि इतना हमें करना चाहिए। अब इसी से संबंधित आगे हम लोग और कुछ प्रश्नों पर चर्चा करेंगे, लेकिन आज के लिए इतना ही। आई होप आपको क्वेश्चंस समझ में आ रहे होंगे। कुछ क्वेश्चन में ही बदलाव हुए हैं, बाकी ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन की प्रकृति में बदलाव कर दिया गया है। तो ऐसे ही कुछ वीडियोस और मैं लेकर के आऊंगी, यानी कंप्लीट आपका जो भी EVS का आपका क्वेश्चन पेपर हुआ था 7 जुलाई को, सारे का आंसर की और विद एनालिसिस मैं आपको 2-3 वीडियो में लेकर के आऊंगी। तो चलते हैं, आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।